Hello guys, welcome back to my channel. दोस्तों आज हम इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं, यदि आप दो हज़ार रुपये पर मंथ की rd यानी कि Recurring Deposit करते हैं पोस्ट ऑफिस के अंदर और आप दो हज़ार रुपये की अगर SIP Mutual Fund में इन्वेस्ट करते हैं तो दोनों में रिटर्न आपको कहाँ बेहतर मिलेगा, कहाँ आपको सिक्योरिटी मिलेगी, कहाँ आपकी वेल्थ अच्छी बनेगी यानी कि कैपिटल अच्छी बन जाएगी। इस दोनों चीज़ों के बारे में बात करेंगे डिटेल में, इसलिए इस वीडियो को आप आखिर तक देखिएगा। और साथ ही साथ में आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स के साथ में, जिससे कि वो भी समझ पाएँ कि बेटर ऑप्शन पोस्ट ऑफिस है rd या फिर SIP Mutual Fund है, और दोनों में से सेफ कौन सी चीज़ होती है। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं rd के बारे में, यानी कि recurring deposit soft post office के अंदर आप यदि आप करते हैं दो हज़ार रुपये पर मंथ तो कितना आपको रेवेन्यू मिलेगा, कितना आपको इंटरेस्ट मिलेगी, कितना आपको कैपिटल बन जाएगी। तो बेसिकली आपको मैं बता देता हूं कि जब आप rd करते हैं तो ये पाँच साल के लिए होती है, और लेकिन आप पाँच साल के लिए फिर इसको और एक्सटेंड करना चाहते हैं तो आप दस साल तक इसको ले जा सकते हैं। तो इस तरीके से आपको अपनी आप rd को एक्सटेंड करवा सकते हैं। और rd पे अगर देखी जाए तो हमें इंटरेस्ट कितना मिल रहा है इससे, मैं आज के टाइम पे अगर बात की जाए तो करीब 5.8 के समथिंग हमें इंटरेस्ट मिल रहा है इसका। तो अभी हम एक कैलकुलेटर को देख के समझते हैं कि कैलकुलेटर से हम कैसे इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, मतलब हमें कितना प्रॉफिट मिलेगा पाँच साल में और दस साल में। तो देखिए सबसे पहले मैं क्या कर लेता हूँ, इसे टू थाउजेंड रुपीज़ डाल देता हूँ और आप देख सकते हैं कि आपका जो इंटरेस्ट है वो कितना है, आपका 5.8 समथिंग डाल देते हैं, ठीक है। अब ऊपर नीचे थोड़ा बहुत होता रहता है तो आप उसी हिसाब से आप देख सकते हैं, देख सकते हैं कि एक्चुअल में कितना चल रहा है इस समय मार्केट। इसमें देखिए कि नंबर ऑफ मंथ कर दीजिए आप 60 मंथ्स कर दीजिए पाँच साल के लिए, ठीक है जी। तो आप देखेंगे कि आपका टोटल अमाउंट जो डिपॉजिट हुआ वो कितना हुआ। आप देख सकते हैं टोटल आपका अमाउंट डिपॉजिट हुआ एक लाख बीस हजार रुपये, यानी कि आपका पाँच साल के अंदर एक लाख बीस हजार रुपये डिपॉजिट हुआ। तो उस पर आपको कितना इंटरेस्ट मिला, आपको करीब उन्नीस हजार तीन सौ तिरानवे रुपये आपको करीब मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आपकी टोटल जो मैच्योरिटी हो जाएगी वो आपकी हो जाएगी एक लाख उनतालीस हज़ार रुपये। अब इसी चीज़ को अगर आप बारह महीने कर दस साल कर देते हैं तो दस साल के लिए आपको कितना हो जाएगा, दस साल के लिए आप इसको कर दीजिए एक वन ट्वेंटी मंथ्स, तो वन ट्वेंटी मंथ्स कर देते हैं तो आप देखिए कि वन ट्वेंटी मंथ्स कर देते हैं 5.8 के हिसाब से, तो आपका जो टोटल अमाउंट इन्वेस्ट हुआ वो आपका हुआ दो लाख चालीस हज़ार रुपये, और उस पर आपको करीब कितना मिला टोटल इंटरेस्ट 85,000 अराउंड आपको मिल जाएगा। यानी कि टोटल मैच्योरिटी आपको कितनी हो गई, आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये समथिंग आपको rd से मिल जाएंगे आठ साल के अंदर, दस साल के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कितना बेनिफिट हुआ, एट्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का बेनिफिट हुआ। अब हम बात कर लेते हैं SIP Mutual Fund और उसके बाद में बात करेंगे सिक्योरिटी क्या रहती है दोनों के बीच में। तो अब आप हम देख लेते हैं कि SIP mutual fund की बात कर लेते हैं कि यदि आप SIP mutual fund में इन्वेस्ट करते हैं अपने पैसे को, यानी कि दो हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं, तो यहाँ पे हमें कितना रिटर्न मिल जाएगा, पहले इसकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप डाल दे, यहाँ डाल देते हैं हम लोग टू थाउजेंड रुपीज़ और कितने साल के लिए, पाँच साल के लिए। तो आप पाँच साल के लिए देख सकते हैं। और SIP mutual fund में आपको करीब बारह परसेंट का रिटर्न मिल जाता है, ठीक है। कभी-कभी क्या होता है बारह परसेंट से भी ज़्यादा का रिटर्न मिल जाता है। तो हम इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि आपका टोटल पैसा जो इन्वेस्ट हुआ वो कितना हुआ, one lakh twenty thousand rupees invest हुआ। उस पर आपको forty four thousand rupees around आपको इंटरेस्ट मिल रही है, गेन हो रहा है आपको। और जो मैच्योरिटी वैल्यू है वो कितनी हो गई, वन पॉइंट सिक्स फाइव, यानी कि कंपेरिजन अगर उससे किया जाए rd से तो हमें इसमें बेटर रिटर्न मिल रहे हैं। अब इसी चीज़ को हम करते हैं, मान लीजिए बारह साल कर देते हैं इसी चीज़ को, टाइम पीरियड को, तो अब ट्वेल्व ईयर, टेन ईयर कर देते हैं, क्योंकि उसमें भी हमने दस साल किया था। और फिर इसको कैलकुलेट करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं कि दो लाख चालीस हज़ार रुपये तो हमारे इन्वेस्ट हुए टोटल, और उस पर हमें जो गेन हो रहा है वो कितना हो रहा है, two point two, two five lakh rupees हो रहा है। यानी कि मैच्योरिटी वैल्यू कितनी होगी आपकी, four point six five lakh rupees हो रही है। यानी कि आप इसमें देख सकते हैं डबल लाख का पैसा करीब बन रहा है। यानी कि SIP mutual fund में आपका पैसा काफ़ी अच्छा बन जाता है, क्योंकि SIP mutual fund में आपका पैसा सीधा शेयर मार्केट में ना लग करके उसके जो, जो डायरेक्ट हम शेयर ना खरीद करके उसके क्या करते हैं, यूनिट्स बाई करते हैं Mutual Fund के जरिए। तो Mutual Fund में आपका फंड मैनेजर होता है, वो आपके पैसे को इन्वेस्ट करता है शेयर मार्केट के अंदर। लेकिन अब बात करते हैं सेफ्टी, सिक्योरिटी, क्योंकि देखिए आपका जो ट्रेडिशनल तरीका होता है इन्वेस्ट करने का होता है rd पोस्ट ऑफिस, यानी कि उसको जो चाहते हैं, जो लोग रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि भाई मेरा को तो पैसा फिक्स इतना मिल जाए, मुझे रिस्क नहीं लेना है, मेरा पैसा डूबे नहीं, तो वो लोग rd चूज करते हैं पोस्ट ऑफिस के अंदर। लेकिन यदि आप थोड़ा सा रिस्क ले सकते हैं, थोड़ा सा आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता है कि हाँ मैं थोड़ा सा रिस्क लेके पैसे को अच्छा बना सकता हूँ, अच्छे रिटर्न्स ले सकता हूँ, तो आपको SIP mutual fund को चूज करना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं कि SIP mutual fund में आपने देखिए यहाँ पे कितना पैसा, कितने कई गुना पैसा आपने बना लिया SIP mutual fund के अंदर। हालांकि इसके अंदर रिस्क होता है, रिस्क में आपका पैसा थोड़ा सा डूब भी सकता है। हालांकि SIP में जब आप करते हैं तो आपके कई सारे म्यूचुअल फंड्स होते हैं, लो रिस्क, मीडियम रिस्क और high risk, high risk high gain, low risk low gain. तो इस तरीके से आप Mutual Fund में SIP के थ्रू पैसा अच्छा बना सकते हैं। अब SIP की जब बात चल रही है तो मैं आपको एक चीज़ और दिखा देता हूँ इसके अंदर कि SIP में जब आप इसी चीज़ को जब दस साल के लिए पैसे को डाल रहे हैं तो आपका बन रहा था पैसा फोर पॉइंट सिक्स लाख समथिंग बन रहा था। इसी आप टाइम पीरियड को ट्वेंटी ईयर्स कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी ईयर्स में आपका पैसा कितना बन जाएगा। ट्वेंटी ईयर्स में आपका पैसा बन रहा है, देखिए टोटल टोटल उन्नीस लाख रुपए समथिंग, यानी कि बीस लाख समथिंग बन रहा है। और इसी टाइम पीरियड को यदि आप कर देते हैं तीस साल, तो फिर आप कैलकुलेट कीजिए तो आप देख सकते हैं कि आपका पैसा कितना बन रहा है, 70 लाख रुपीस बन रहा है, ठीक है। अब इसी टाइम पीरियड को यदि आप यानी दो हज़ार रुपये पर मंथ आप इन्वेस्ट करते हैं, 12% की आपको एनुअल रिटर्न मिलती है, तो पावर ऑफ कंपाउंडिंग का आपको फ़ायदा मिलता है फिर, ठीक है। तो आप कैलकुलेट करते हैं तो आप देख सकते हैं कि आपको पैसा कितना मिला है, 2.38 करोड़ रुपीज़ आपको मिल जाएंगे। इसी तरीके से यदि आप इस 40 को आप कर दीजिए 50, 50 ईयर्स कर देते हैं, कैलकुलेट करते हैं इसको, तो आप देख सकते हैं आपके पास 7.89 करोड़ आपको मिल जाएंगे अगर दो हज़ार रुपये पर मंथ आप इन्वेस्ट करते हैं तो, यानी कि टोटल आपका 12 लाख इन्वेस्ट होगा 50 साल के अंदर और आपको 7.77 लाख का टोटल प्रॉफिट हो जाएगा और आपका जो मैच्योरिटी अमाउंट होगा वो आपका 7.89 करोड़ रुपीज़ आपको हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका ग्राफ में भी देख सकते हैं कि पैसा जैसे टाइम टाइम जैसे आपका टाइम बढ़ता है आपका पैसा भी एक्सपोनेंशियली बढ़ता है आपका एक टाइम पीरियड के बाद में, ठीक है। तो इस तरीके से आपका पैसे की ग्रोथ होती है और इसी आप, आप इसी चीज़ को आप 70 साल कर देते हैं, हालांकि ये फिजिबल नहीं है लेकिन मैं फिर भी आपको कैलकुलेट करके दिखा देता हूँ। तो फिजिबल 70 साल के लिए अगर आप कर देते हैं तो आप देख सकते हैं कि 86 करोड़ रुपीस हो जाएंगे, ठीक है। तो सपोज दैट जैसे कि कोई <laughs> 70 साल तो जैसे कि किसी ने अगर कर दिया बाय द वे जिसकी 80 90 एज है और दो हज़ार रुपये पर मंथ डालता है, तो आप देख सकते हैं कि 80 करोड़ रुपीस उसके हो जाएंगे। तो ये चलो चलिए ये चीज़ हम सोच लेते हैं कि चलो ये चीज़ पॉसिबल एक तरह से बहुत कम होती है। तो मैं आपको ये बता दूं कि आप rd पोस्ट ऑफिस के अंदर पैसा डालना, आप उसकी इंटरेस्ट रेट समझ सकते हैं और sip mutual fund में पैसा डालते हैं तो कितना डिफरेंस है। लेकिन जो एक डिफरेंस बहुत बड़ा है वो ये है कि यदि आपके अंदर रिस्क लेने की क्षमता कम है, आप चाहते हैं कि भाई मेरे को रिस्क कम चाहिए लेकिन पैसा मेरा सेफ रहे, तो आप ऐसा आप rd के अंदर पैसे को डालिए पोस्ट ऑफिस के अंदर। और यदि आप चाहते हैं कि आपका पैसा ना, आप रिस्क ले सकते हैं, आप पैसे को बनाना चाहते हैं, कैपिटल अच्छी खासी बनाना चाहते हैं, तो आप sip mutual fund को कंसीडर कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आपको मैंने दोनों चीज़ों को बताया, rd को बताया मैंने, sip mutual fund को बताया। अब आपका डिसीजन है कि आपको पैसे को कहाँ इन्वेस्ट करना है। तो गाइस आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.